जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है BHU Study Capital के इस वीडियो पे। इस वीडियो में आप लोग को ह्यूमन ज्योग्राफी का जो सिलेबस है उसके बारे में पता चलेगा और जो भी इम्पोर्टेंट थ्योरीज़ हैं, जो मॉडल हैं, जो हम लोग क्लास में पढ़ेंगे उस चीज़ के बारे में इस वीडियो में बताया जाएगा। वैसे तो क्वेश्चंस डायरेक्ट आपको थ्योरी मॉडल से डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं जो कि आपको इसी स्लाइड के थ्रू पता चल जाएगा, but we will go and study in the detail. ठीक है, शुरू करने से पहले बताना चाहूँगा अपने कोर्स के बारे में। जो BHU Study Capital है, जो क्रैश कोर्स जिसने लॉन्च किया है, तो आप सब लोग जिन लोगों को पता है और जिन्हें नहीं पता है तो उन्हें बताना चाहूँगा कि BHU Study Capital ने अलग-अलग सब्जेक्ट्स के लिए एंट्रेंस प्रिपरेशन के लिए कोर्स, क्रैश कोर्स लॉन्च किए हैं। ठीक है, और आपको जैसे कि ये M.A/M.Sc. Geography है जो जिसको मैं कंडक्ट करा रहा हूँ, आपको पॉलिटिकल साइंस है, हिस्ट्री है, ancient Indian history, culture and archaeology है, Hindi, Sanskrit, English, philosophy, sociology. तो आपको बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं जो जहाँ पे आपको crash course BHU Study Capital में उपलब्ध हैं। तो आप सभी लोग ज्वाइन कर सकते हैं और अपने एंट्रेंस प्रिपरेशन में, जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल और आपके एंट्रेंस प्रिपरेशन को बहुत ही आसान बना देगा। इस क्रैश कोर्स में आपको लाइव क्लासेस होती हैं आप लोगों की, उस क्लासेस के रिकॉर्डेड लेक्चर्स प्रोवाइड किए जाते हैं, आपको स्टडी मटेरियल मिलता है सॉफ्ट कॉपी पे, वीकली टेस्ट होते हैं आप लोग के, जैसे सभी पता है जो आ, अभी हम आप लोग ने देखा भी होगा, तो आप लोग दो या तीन वीडियोस, तो जो लोग भी हमारे क्लास में जो जुड़े हुए हैं वो लोग सब जानते हैं कि वीकली टेस्ट होते हैं। ओके, प्रीवियस ईयर पेपर हो गए, नेट जेआरएफ और से भी क्वेश्चन होंगे और एमए एंट्रेंस में जो होते हैं उनसे भी होंगे। You have doubt session, test के बाद आपका डाउट सेशन होता है, जिसको किस जो भी सिलेबस पढ़ाया गया होता है, जो कोर्स जब जहाँ तक कंप्लीट किया जाता है उसके आगे का आपको कोर्स, आपको जो भी डाउट होता है तो आप वहाँ पे पूछ सकते हैं। तो ये चीज़ है। और फीस है जो इसका, अभी अगर आप लोग समय से ज्वाइन करते हैं तो इट्स 1999 रुपीज़, लेकिन अब अगर लेट ज्वाइन करते हैं, टाइम कम रहता है तो आपको पेमेंट ज़्यादा करना पड़ सकता है, इसलिए समय से जल्दी से ज्वाइन करें ताकि अच्छे से अच्छी प्रिपरेशन कम पैसों में हो सके। ठीक है, ये है आपका सिलेबस। यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे पहले हम लोग ने फिजिकल ज्योग्राफी कवर किया था, जहाँ पे चार सेक्शन पढ़े थे, आ, आप लोग को पढ़ाया गया था। जियोमॉर्फोलॉजी था या ओशनोग्राफी, क्लाइमेटोलॉजी और बायोज्योग्राफी पढ़ाई गई थी। अभी बारी है ह्यूमन ज्योग्राफी की, तो इसमें आपको लगेगा बहुत सारा ब्रांच दिया है, लेकिन बहुत ही ईजी होने वाला है क्योंकि काफ़ी फिजिकल ज्योग्राफी से ये काफ़ी ज़्यादा आसान है। तो ह्यूमन ज्योग्राफी में सबसे पहले मानव भूगोल में आपको population geography, rural and urban settlement, economic geography, agriculture, industrial, trade and transport, regional geography, फिर आपका cultural geography, social geography, political geography, geopolitics and geographical thought, ठीक है। तो इसमें से जैसे कल्चरल, सोशल, पॉलिटिकल और जियो पॉलिटिक्स ये सब काफ़ी छोटे और आसान हैं, तो इनको आपको एक साथ पढ़ाया जाता है। Geographical थॉट थोड़ा लेंदी और काफ़ी ही इंपॉर्टेंट है, तो उसको थोड़ा डिटेल में और अच्छे से पढ़ाते हैं, ठीक है। अच्छे से पढ़ाने का ये मतलब नहीं है कि जो कम आता है या कम है उसको बेकार पढ़ाएंगे, नहीं, मतलब ज़्यादा आपको डिटेल में पढ़ाया जाएगा, कहने का तात्पर्य ये है। तो ये चीज़ है। इसमें से सारी थ्योरीज़ हैं जो हम लोग ह्यूमन ज्योग्राफी को पढ़ेंगे तो आपको ये सब थ्योरीज बीच-बीच में मिलती जाएंगी। तो उसी चीज़ को है। वैसे क्वेश्चन डायरेक्ट पूछते हैं, जैसे कि डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थ्योरी किसने दिया, तो ये सिंपल क्वेश्चंस होते हैं, बहुत डिटेल में नहीं जाते हैं, लेकिन आपको पढ़ाया जाएगा डिटेल में भी। तो एक बार हम लोग सारी थ्योरीज देख लेते हैं। सबसे पहली है माल्थुसियन थ्योरी, जो कि ये सारी थ्योरीज जो हैं ये पॉपुलेशन ग्रोथ से रिलेटेड हैं। तो माल्थुसियन थ्योरी है थॉमस रॉबर्ट माल्थस की, नियो क्लासिकल इकोनॉमिक थ्योरी है डेविड रिकार्डो की, demographic transition theory W S Thompson, ठीक है, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Optimum theory of population Edwin Cannan and Carl Saunders की। तो ये हैं आपकी पॉपुलेशन ग्रोथ से संबंधित जो भी थ्योरीज हैं। Okay, then laws of migration, इसमें थोड़ा सा अभी आपको थोड़ा दिक्कत होगा क्योंकि जो पीडीएफ है, स्लाइड है, वो सही से नहीं बना है। तो ये है आपका, देख सकते हैं Ravenstein model, Ernest George Ravenstein का, ये लॉज ऑफ माइग्रेशन से संबंधित हैं सारे। ग्रेविटी मॉडल है जॉन क्यू, ये क्यू है sorry, John Q, J Q Stewart का। इंटरवेनिंग अपॉर्चुनिटी एस ए स्टॉफर का। पुशपुल थ्योरी जो बहुत इंपॉर्टेंट है एवर्ट ली की। Mobility migration transition model Zelinsky का, और principle of least effort George K Zipf का। तो ये लॉज ऑफ माइग्रेशन है। देन सेटलमेंट एंड अर्बनाइजेशन की बात करें तो आपको Gordon Childe's theory of origin of towns मिलेगा, Henri Perrin's theory and theory of Lewis Mumford जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देन अर्बन सिस्टम की बात करें तो आपको अर्बन मॉर्फोलॉजी ग्रिफिथ टेलर का मिलेगा, then law of primate city Mark Jefferson का मिलेगा, और rank size rule G K Zipf का है। तो यह अर्बन सिस्टम से संबंधित हैं। Then models of land, sorry urban land use, ठीक है, अर्बन लैंड यूज़ से जो रिलेटेड मॉडल हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इनसे क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। तो आपका कॉन्सेंट्रिक जोन मॉडल है ई डब्ल्यू बर्गेस का, वेज सॉरी ये वेज है, ई मिसिंग है, ठीक है, आपका टाइप नहीं है, वेज है, वेज और ये और है, सॉरी और वेज और sectoral model Homer White and M R Davis का, multiple nuclei Harris and Ullman का, central place theory Walter Christaller, theory of market centre by August Losch, concept of mega city, global city, edge cities, जहां आपको बताई जाएंगी कि, कि मेगा सिटीज़ क्या होती हैं, ग्लोबल सिटीज़ क्या होती हैं, किसने ये टर्म्स दिए हैं। Okay, social area analysis model R A Murray का, रूरल अर्बन फ्रिंज जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आरजे प्रायर का। अर्बन लेआउट, ठीक है, रूरल अर्बन फ्रिंज में आपको उमलैंड और इन सब शब्दों के बारे में पता चलेगा। अर्बन लेआउट प्लान, ठीक है, कि जैसे कि आपका, अ, जो शहर बसाए जाते हैं तो उनका जो प्लान बनता है, जो लेआउट बनता है, उसके बारे में बताया जाएगा। एग्रीकल्चरल ज्योग्राफी की बात करें तो आपका कॉम्बिनेशन मेथड है, Weber's crop combination method, Doi's crop combination method और रफ़ीउल्ला क्रॉप कॉम्बिनेशन मेथड। तो ये क्रॉप कॉम्बिनेशन मेथड है। Techniques to calculate crop diversification जो कैलकुलेट करते हैं तो Gibbs and Martin technique, Bhatia's technique, Singh's technique, von Thunen's model of land use planning. तो ये तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है von Thunen model. Measuring of agricultural productivity, okay, तो देन इंडस्ट्रियल ज्योग्राफी की बात करें तो आपको सबको पता है, सभी वाकिफ होंगे वेबर्स इंडस्ट्रियल लोकेशन थ्योरी से। Spatial margin of profitability, D M Smith, market area approach, Flanders theory, Renner's theory, Rot Rotter's theory, behavioural location theory of APRED. So these are the theory related with the industrial geography. In uh, among these, Weber's industrial location theory is the most important. Then transport and tra-, uh, trade, if I talk about, then spatial interaction model, Edward Ullman theory, connectivity, the gravity model, HO model. So these are the transport and trade theories or models. Then regional planning, okay, so you have Peroxian blue, uh, uh, Perox-, Peroxian view, growth pole theory जहाँ पढ़ते हैं, Myrdal's view, John Friedman's view, okay, planning regions of India पढ़ेंगे कि किसने कितने पार्ट में इंडिया को डिवाइड किया, किस बेसिस पे डिवाइड किया। तो L S Bhatt and V L S Rao, अ, जो प्लानिंग रीजन्स हैं, वी नाथ हैं, पी सेन गुप्ता हैं, सी चंद्रशेखरा हैं, ओके, नाटमो है, national atlas, uh, and thematic mapping organisation, town and country planning organisation region, okay. तो ये सब थ्योरीज हैं जो हम लोग सिलेबस में देखेंगे और इन सबको हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। और वैसे तो आप लोग ये ब-, इस वीडियो बस को देखेंगे तो आप मेरे समझ से थ्योरी और मॉडल के जो क्वेश्चन होते हैं BHU में आपको एंट्रेंस में मिलते हैं, और वो काफ़ी हद तक, मतलब कि अगर 5 क्वेश्चन आते हैं तो 3 से 4 क्वेश्चन आपके सिर्फ इस वीडियो के थ्रू हो जाएंगे। तो आई, अ, होप कि आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगा। आप लोग डायरेक्ट क्वेश्चन होते हैं कि, अ, आपको कॉन्सेंट्रिक जोन मॉडल किसने दिया है या कि, किसने, उम, मल्टीपल न्यूक्लियाई मॉडल दिया है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं। और वैसे भी हम लोग थोड़ा सा डिटेल में भी पढ़ेंगे और जो चीज़ें ज़्यादा हैं उनको, ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ज़्यादा हाईलाइटेड हैं, उनको ज़्यादा डिटेल में पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे। अ, आई होप आप लोग को सिलेबस और ये चीज़ें समझ आई होंगी। तो that's it about the theories and model. So thanks to watch this video, and, uh, who have not subscribed our channel, so please subscribe BHU Study Capital.